ठंडी आ चुकी है और ठंडी जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ भी चुकी है और ठंडी बढ़ने के साथ साथ broiler farming में ये रहता है क्यों ना हम जो अपनी ब्रूडिंग है वो किसी तरीके से ब्लैक ब्रूडिंग से निकाल दे। तो आज की इस वीडियो में वही जानेंगे कि ब्लैक ब्रूडिंग के एडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज क्या है, सारा कुछ समझेंगे। तो हाय यार, मैं हूं हुसैन अली खान, आप देख रहे हैं the bro poultry. तो वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो पे अपना अपना एक लाइक कर दो और वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा का पूरा देखते रहो। और इस वीडियो के जो लाइक का टारगेट रखते हैं वो रखते हैं 500 लाइक्स के लिए, तो जल्दी जल्दी उसको पूरा भी कर दो। तो ब्लैक ब्रूडिंग का पहले जो है समझ लो ब्लैक ब्रूडिंग करते किस तरीके। तो इसमें क्या होता है कि जो आपका फार्म है, फार्म के बाहर से आपको तो जो प्लास्टिक के पर्दे लगाते हैं वो लगाना ही लगाना है। फार्म के अंदर से जो है आपको प्लास्टिक के या जूट के बोरे आप लगा सकते हैं। इसके साथ साथ जहां पे आपका बर्ड है, जहां पे आपका बर्ड रहेगा, ब्रूडिंग एरिया जो रहेगा, उसको प्लास्टिक से या फिर जूट के बोरे से अच्छे से ढक देना और उसके अंदर आपको हीटर वूटर लगाना है, ठीक है। अब ब्लैक ब्रूडिंग में हम क्या करते हैं कि उसमें क्या करते हैं, रात के समय में, जब रात के समय में टेम्परेचर नहीं मेंटेन होता तो हम पूरी तरीके से हीटर बंद कर देते हैं। हीटर बंद करने के साथ साथ लाइट को भी बंद कर देते हैं। लाइट बंद करते ही बर्ड जो रहेगा वो आपका वो चिल्लाना शुरू कर देगा। 5 मिनट चिल्लाएगा, 10 मिनट चिल्लाएगा, उसके बाद उसका चिल्लाने की आवाज़ धीरे धीरे कम हो जाएगी। जैसे ही उसके चिल्लाने की आवाज़ एकदम से ख़त्म हो जाती है या फिर कम हो जाती है तो टॉर्च लेके या मोबाइल की फ्लैश लाइट लेके आपको फार्म के अंदर जाना है। बर्ड क्या होंगे, बर्ड एक तरफ भाग के सारे के सारे जो छोटे से बर्ड रहेंगे वो एक दूसरे के ऊपर चढ़े रहेंगे। अब उन छोटे बर्ड्स को क्या करना है, जो चिक्स रहेंगे उनको जो है आपको अलग कर देना। पास पास रहेंगे चिक्स तो भी चलेगा, बस चिक्स जो है वो एक दूसरे के ऊपर चढ़े हुए नहीं रहने चाहिए, ठीक है। एक दूसरे के ऊपर चढ़े नहीं होना चाहिए, बस बर्ड एक दूसरे के आसपास चिक्स रह सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका ब्लैक ब्रूडिंग हो गया। इसी तरीके से आप अपनी ब्लैक ब्रूडिंग कर सकते हैं। रात भर जो है आपको रखना है, सुबह में आके फिर हीटर वूटर जला देना, मतलब उजाला होने से पहले ही हीटर वूटर सारा कुछ जला के आपको अरेंजमेंट उनके लिए कर देना है। तो ये हो गया ब्लैक ब्रूडिंग का करने का तरीका। एडवांटेज यही है कि आपके बर्ड का सर्वाइवल रेट जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। अब इसके साथ साथ डिसएडवांटेज भी ब्रूडिंग में, ब्लैक ब्रूडिंग में काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। जैसा कि होता है कि अब आपने हीटर बंद कर दिया, एक तो पहले से ही आपसे जो है टेम्परेचर नहीं मेंटेन हो रहा था, टेम्परेचर मेंटेन नहीं हो रहा था, इसके साथ साथ आपने क्या किया कि जो थोड़ा बहुत हीटर जलाए थे उसको भी बंद कर दिए, लाइट भी बंद कर दिए। अब क्या होगा कि बर्ड को तो भाई ठंडी लगी रही, उसको तो आपने कोई जैकेट पहनाया नहीं है। अब बर्ड को तो ठंडी लग रही है, बस बर्ड आपका मर नहीं रहा। अब उस बर्ड को अगर आपको ठंडी लगती है, ब्रूडिंग एरिया में लगती है, तो उसको ब्रूडर निमोनिया होने का दिक्कत होती है। तो ब्रूडर निमोनिया की जो भी दवाइयाँ हैं, टॉक्सिन बाइंडर वाइंडर है, सारा कुछ लेके ही चलना, क्योंकि उसकी आपको ज़रूरत पड़ेगी। इसके साथ साथ क्या होगा कि आपके बर्ड में हो सकता है, लग सकता है आपको बुखार।
इसके साथ साथ क्या होगा कि आपके बर्ड में बुखार लग सकता है, क्योंकि रात भर उसको कोई तो ब्रूडिंग टेम्परेचर तो मिला नहीं, जो थोड़ा बहुत हीटर था उसको भी हमने बंद कर दिया, तब उसमें बुखार लग सकता है। अब बुखार किस तरीके से लगेगा, क्योंकि रात भर बर्ड ठंडी में रहेगा, उस समय हो सकता है सुबह में जाके छुओ आप तो बर्ड का मतलब जब बर्ड छुओगे तो हल्का फुल्का ठंडा लगेगा, लेकिन जैसे जैसे दिन चढ़ेगा तो आप उसके बाद आपने जब आप अपने बर्ड को छुओगे तो आपको पता चलेगा अरे यार इसके अंदर तो बुखार लग गया। अगर आपके अंदर बर्ड के अंदर बुखार लग रहा है तो पैरासीटामोल, कॉलपॉल की टैबलेट भी लेके चलो, क्योंकि वो सब भी आपको ब्लैक ब्रूडिंग में देना पड़ेगा अपने बर्ड को। इसके साथ साथ क्या होगा आपको डिसएडवांटेज में ये होगा कि आप जो है स्टार्टिंग में मान लो ब्लैक ब्रूडिंग करने से पहले 4 दिन तो आपने ब्लैक ब्रूडिंग मतलब ब्लैक ब्रूडिंग अगर आप कर रहे हैं तो स्टार्टिंग के समझो 4 दिन जो है आपने बॉक्स ब्रूडिंग कर दी। बॉक्स ब्रूडिंग के बारे में एक डिटेल वीडियो बना दिया हूँ, तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में दे दूंगा, वहाँ जाके देख लो। अब जो है आप चौथे दिन या पांचवें दिन से ब्लैक ब्रूडिंग कर रहे हो। अब ब्लैक ब्रूडिंग में क्या होगा कि ब्लैक ब्रूडिंग की एक लिमिट रहती है। ब्लैक ब्रूडिंग में लिमिट क्या रहती है कि इसका नाम है ब्लैक, यानी कि जब तक आपके फार्म के अंदर अंधेरा होगा तब तक ये ब्लैक ब्रूडिंग कामयाब है। जैसे ही आपके अंदर फार्म के अंदर उजाला हुआ या सूरज की रोशनी पड़ी, जिसकी वजह से बर्ड्स को कुछ ना कुछ दिखना चालू हुआ, बर्ड्स को जैसे ही दिखना चालू होगा वो भागेंगे पानी की तरफ, दाने की तरफ, जो भी उनका दाना पानी की प्यास रहेगी, क्योंकि रात भर के भूखे रहेंगे, रात भर के प्यासे रहेंगे, तो जैसा भी पानी मिलेगा, ठंडा पानी मिले, गर्म पानी मिले, फीड कैसा भी मिले, वो खा लेंगे। और खाने के बाद वो फिर से एक दूसरे के ऊपर चढ़ना चालू कर देंगे। तो आपको बर्ड के मतलब सूरज की रोशनी मतलब उजाला होने से पहले पहले अपने फार्म के अंदर कुछ ना कुछ आपको जला के रखना है, ताकि या फिर मतलब फार्म के अंदर आ जाना है, हीटर, भट्टी या फिर जो भी चीज़ें हैं वो जला के रख देना, ताकि बर्ड को एक दूसरे के ऊपर आप चढ़ने से बचा सको। इसमें इसके साथ साथ आपको और क्या करना है कि ग्रोथ में आपको बहुत ही ज़्यादा फर्क देखने को मिलेगा, क्योंकि हो सकता है फर्स्ट वीक में आपको फ़र्क देखने को ना मिले। फर्स्ट वीक में अगर मान लो आपका टेम्परेचर आपके बर्ड का जो बॉडी वेट है 190 आता है, तो हो सकता है आपके बर्ड का बॉडी वेट 160 170 तक आराम से आ जाएगा, ठीक है। आपको पहले वीक में उतना सारा मतलब बॉडी लॉस देखने को नहीं मिलता, क्योंकि आपको लगेगा यार 12 घंटा 10 घंटा खाना पानी नहीं खाए हैं, लेकिन फिर भी 160 170 ग्राम का बॉडी वेट आ जा रहा है, क्या दिक्कत है। आपको फर्स्ट वीक में दिक्कत नहीं होती, आपको ये दिक्कत होती है जब वो बर्ड बड़ा होना शुरू होता है। मतलब आपको लगेगा अरे यार ठंडी है, उसका बर्ड जो है इतने दिन में 2 किलो का हो गया, 33 दिन में 2 किलो का हो गया, 32 दिन में 2 किलो का हो गया, मेरा बर्ड अभी 37 38 दिन का हो गया, 40 दिन का हो गया, 2 किलो का नहीं हो रहा है। तो उसमें ब्लैक ब्रूडिंग एक रहता है कि आपने ब्लैक ब्रूडिंग स्टार्टिंग में आपने उतने अच्छे से ब्लैक ब्रूडिंग नहीं की, जिसकी वजह से इस समय जो है बर्ड आपका 40 दिन 42 दिन में जाके कहीं पर तैयार होता है। तो टाइम भी ब्लैक ब्रूडिंग में मतलब स्टार्टिंग में तो मज़ा आता है, सोने वोने का आराम से मिलता है, लेकिन फिर वो जो बर्ड तैयार नहीं होता है, बर्ड तैयार होने में थोड़ा सा समय लगता है, FCR आपका थोड़ा सा बढ़ जाता है। लेकिन हाँ, आपका बर्ड जिंदा रहता है, सर्वाइवल रेट उसका ज़्यादा अच्छा हो जाता है। अब इतना सारा कुछ हो रहा है, इसमें कुछ कुछ दवाइयाँ आपको रखनी पड़ेंगी। दवाइयों में क्या है, पहले बता दिया मैंने, कॉलपोल का टैबलेट, पैरासीटामोल का टैबलेट रखना पड़ेगा, टॉक्सिन बाइंडर ATX हो गया, बायोटॉक्स हो गया, रखना पड़ेगा। इसके साथ साथ आपको सिरका और ये जो कॉपर सल्फेट होता है ये भी रखना पड़ सकता है। कई जगह पे जो है टॉक्सिन बाइंडर नहीं मिलता तो सिरका और कॉपर सल्फेट से काम चल सकता है। इसके साथ साथ ग्रोथ प्रमोटर भी आपको रखना पड़ेगा। दिन के समय जो रहेगा, दिन के समय में आपको उनको ग्रोथ प्रमोटर देना पड़ेगा। और ग्रोथ प्रमोटर और एंटीबायोटिक का आपको जो है ना, मतलब जो उनको देना शुरुआत में हम उनको बैक्टीरियल प्रोटेक्शन के लिए देते हैं, तो उस सब का आपको रखना पड़ेगा। एक समय में आपने कुछ ग्रोथ प्रमोटर दे दिया, एक समय में कुछ आपने बैक्टीरिया से उनको बचाने के लिए कुछ दे दिया, तो ये सब जो है उनको आपको अच्छे से लेके चलना पड़ेगा। इसके साथ साथ कोशिश करो ब्लैक ब्रूडिंग जितना कम से कम समय के लिए करो उतना अच्छा है। रात में आप 12 बजे तक टेम्परेचर मेंटेन कर ले रहे हो, 1 बजे तक टेम्परेचर, मतलब जितना अधिक समय तक टेम्परेचर मेंटेन कर सकते हो उतना अधिक समय तक टेम्परेचर मेंटेन करो, ताकि आपको आगे चल के कोई ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को ना मिले। तो ये है सारा कुछ ब्लैक ब्रूडिंग का। अगर फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल है ब्लैक ब्रूडिंग से रिलेटेड तो नीचे डिस्क्रिप्शन मतलब नीचे कमेंट बॉक्स में आप मुझसे पूछ सकते हो। और बाकी Box Brooding के बारे में नीचे जो है डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, कमेंट में भी शायद मैं लिंक दे दूंगा, और आई बटन पे तो मैंने स्टार्टिंग में लिंक दे दिया, लास्ट में क्रेडिट में लिंक दे दूंगा, तो वहां से जाके आप Box Brooding के बारे में देख सकते हो, ठीक है। तो बस यार आज के इस वीडियो में इतना ही। मैं हूं हुसैन अली खान, आप देख रहे हैं the bro poultry. Thank you for watching the bro poultry.